आजम खां साब के उपर लगातार इसी तरह का हमला हो रहा है और बड़ी साजेस की बजह से उनके साथ इस तरह का ब्योहर हो रहा है बीजेपी के नेता और कुछ बाहर से लाए हुए अधिकारी उनके साथ साजिस पहले दिन से करते है और ये बात हो सकता है मैं गलत कहूं हो सकता है लोग मेरे पर ठिपडी करें लेकिन ये भी हो सकता है कि नेता बड़े हैं वो इनिवेस्टी बना दी इसलिए उन्हें ये सजा मिल ले आप काम कर मत करिए बीजेपी की तरह आप काम मत करिए बस नफरत फैलाईए जहां आपको जाती की नफरत मिल जाए वहां फैलाईए धरम की नफरत फैलाईए तो मुझे तो ये भी लगता है कि कहीं धरम के कारण उनके साथ इतना अन्याय न हो रहा है और सब को यकीन है और सब जानते हैं उन पर इसी लिए अन्या हो रहा है कि उन्यूरस्टी बना दी उनका धर्म दूसरा है